कच्चे तेल की बढ़ी हुई कीमतों ने हम सभी का बजट तो काफ़ी समय से बिगाड़ रखा है। बीच में मोदी सरकार ने भी टैक्स में कटौती करके आम जनता को राहत देने की कोशिश की है, परंतु यह एक जमीनी सच्चाई थी कि कच्चे तेल का भाव अभी भी सातवें आसमान पर चढ़ा हुआ है और भारत अमेरिका समेत सभी देशों ने कच्चे तेल के उत्पादक देशों पर दबाव डालने की भरपूर कोशिश की, ताकि जैसे जैसे कच्चे तेल की डिमांड बढ़ रही है वैसे वैसे उसका उत्पादन भी बढ़ाया जा सके। लेकिन कच्चे तेल के साथ साथ उसके उत्पादक देशों का गुरूर भी सातवें आसमान पर चढ़ा हुआ है। इसी कारण उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट बाइडेन की प्रार्थना को भी कोई तवज्जो नहीं दी। लेकिन इसी बीच अमेरिका के मार्केट में भी गैसोलीन की कीमतों में आग लग गई और जैसे ही गैसोलीन का दाम चार डॉलर के ऊपर जाता है, अमेरिकन नेताओं की बेचैनी बढ़ने लगती है, क्योंकि चुनाव का सामना तो सबको करना है। बाइडेन को दिन में तारे इसलिए भी दिख रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि अगले साल होने वाले चुनाव में उनकी सरकार का अमेरिकन लोकसभा और राज्यसभा में बहुमत अल्पमत में बदल जाए। ऐसा हुआ तो वृद्ध बाइडेन की सरकार बीच राह में लंगड़ी भी हो जाएगी। इससे कच्चे तेल का उत्पादन करने वाले देशों को सबक सिखाने के लिए शायद आपको पहले से जानकारी होगी, अमेरिका ने भारत, Japan समेत सभी देशों से आग्रह किया था कि सभी मिलकर एक साथ अपने अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से कच्चा तेल मार्केट में सप्लाई करें, ताकि कच्चे तेल की कीमतों में नरमी लाई जा सके। दूसरे शब्दों में कच्चे तेल के उत्पादक देशों के होश ठिकाने पर लाए जा सकें। उन्हें यह भी दिखाना जरूरी है कि भारत, अमेरिका और Japan जैसे देशों को उनकी दया पर निर्भर नहीं है। पहले Japan और अब भारत ने मिलकर सप्लाई खोलने के अमेरिकन प्रयास को हरी झंडी दिखा दी है। कच्चे तेल की सप्लाई बढ़ने के डर से उसका भाव अंतर्राष्ट्रीय बाजार में वैसे भी गिरने लगा है। 80 डॉलर पर बैरल के ऊपर इतरा रहा कच्चा तेल आज 80 डॉलर के नीचे दया की भीख मांग रहा है। उधर यूरोप में बढ़ते कोरोना केसेस के कारण बढ़ती डिमांड पर भी सवालिया निशान लग गया है। इस प्रकार कच्चे तेल उत्पादक देशों के ऊपर चौतरफा दबाव बन रहा है। देखना होगा आखिर कब तक उन्हें यह छोटी सी बात समझ में आती है कि वह अपनी मनमर्जी के हिसाब से दूसरे देशों का शोषण नहीं कर सकते हैं। लेकिन जमीनी वास्तविकता यह भी है कि स्ट्रेटेजिक रिजर्व का तेल हमने संकट काल के लिए रखा हुआ है, इसलिए उसे पूरा का पूरा मार्केट में महंगे दाम पर उड़ेला नहीं जा सकता है। इसलिए अमेरिकन जनता को बढ़ती महंगाई से राहत पहुंचाने के चक्कर में भारतीय ऊर्जा सुरक्षा को दांव पर नहीं लगाया जाएगा, ऐसा हमें मोदी सरकार को लेकर विश्वास है। जहां तक हम समझ सकते हैं, अमेरिका Japan के साथ मिलकर स्ट्रेटेजिक रिजर्व खोलने की बात मैसेज मात्र है और उम्मीद है कि कच्चे तेल के उत्पादक देश संदेश को समय पर पढ़ लेंगे और हमें अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स को बाहर निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
कच्चे तेल की गिरावट के साथ साथ आज फिर शेयर मार्केट में बिकवाली हावी थी। एक और जहां पेटीएम के आईपीओ में लालची भोली भाली पब्लिक को हलाल कर दिया गया, लेकिन आपको शायद याद होगा जब पेटीएम का आईपीओ खुला था तब हमने हाथ जोड़कर आप सभी से विनती की थी कि भाई जी ऐसे अनाप शनाप महंगे दाम पर लॉन्च किए गए आईपीओ को खरीदने से बचें, पर जो हुआ सो हुआ। लेकिन दोस्तों, हम आपसे बार-बार कह रहे हैं कि मार्केट में जो गिरावट आ रही है वह अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदने का सुनहरा मौका है। बस आपको चाहिए कोयले के ढेर में छुपे हीरे की पहचान पारखी नजर से करना। तभी तो हर गिरावट पर हम भारत में निवेश के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं। जैसे ही गिरावट के बाद मजबूती का संकेत मिलेगा, कैंडल चार्ट का आदेश मिलते ही हम ईटीएफ और हाई क्वालिटी कंपनी के शेयर सस्ते दाम पर जमा करने के मौके तलाशने बैठे हैं। अब दोस्तों, आप भी सोच रहे होंगे कि निवेश के लिए कैंडल चार्ट पर जब मजबूती का संकेत आएगा तो आपको कैसा पता लगेगा, आप कैसे हाई क्वालिटी माल के सस्ते दाम की पहचान कर पाएंगे। तो दोस्तों, आपसे हमारा एक छोटा सा सवाल है कि आप कब तक यूट्यूब, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर टिप मांगते रहेंगे? आपको टिप मांगने वाला नहीं, टिप देने वाला बनना है, पूछने वाला नहीं, बताने वाला बनना है और दूसरों पर डिपेंडेंट नहीं, आत्मनिर्भर बनना है। यदि आपको भारत में निवेश के मौके अपने दम पर पकड़ने हैं तो आप सभी का स्वागत है भारत के सर्वश्रेष्ठ आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में, जिसके बारे में समस्त जानकारी आपको व्हाट्सएप पर प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हुई लिंक पर क्लिक करना है।